Hi friends, welcome back. तो इस वीडियो में मैं csc द्वारा लॉन्च की गई एक नई सर्विस के बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगी कि कौन सी है वो सर्विस और कहां-कहां एप्लीकेबल है। प्लस मैं आपको ये भी बताऊंगी कि उसका कमीशन किस तरह से होता है। तो सारी जानकारी मैं वीडियो में आपको आगे दूंगी, लेकिन फ़िलहाल मैं बताना चाहती हूँ कि अभी कल के वीडियो में मैं एक क्वेश्चन एंड आंसर टाइप का वीडियो करने वाली हूँ, जिसमें आपके जो भी सवाल हैं आप मुझसे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। जैसे काफ़ी सारे लोग पूछते हैं आधार ucl के बारे में या फिर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है csc में, ऐसे काफ़ी सारे नए और पुराने vle काफ़ी सारे सवाल करते हैं। हालांकि मैं मोस्टली कोशिश करती हूँ कि आपके सारे सवालों का जवाब दे दूं वीडियो के अंदर, लेकिन फिर भी कुछ सवाल छूट जाते हैं। तो स्पेशली कल के वीडियो में मैं सारे सवालों का जवाब दूंगी। तो आपके जो भी सवाल हैं आज के इस वीडियो में आप कमेंट करके मुझे पूछ सकते हैं। तो ये अपडेट थी। और दूसरी बात ये है कि जो लोग भी सवाल कर रहे हैं वो काफ़ी कभी-कभी रिपीटेटिव रहते हैं, क्योंकि मैंने ऑलरेडी उस पर वीडियो बना रखी होती है। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो आप एक बार वीडियो चेक कर लिया करिए, क्योंकि अगर आप थंबनेल देखेंगे वीडियो के तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये किस बारे में है वीडियो। तो आप वहाँ से जानकारी ले सकते हैं, क्योंकि आधार को लेकर के और नई रजिस्ट्रेशन प्लस ये सारी चीज़ों के बारे में मैंने काफ़ी सारे वीडियो बना दिए हैं। तो बार-बार एक ही टॉपिक पर वीडियो बनाने से जो दूसरे टॉपिक्स हैं वो रह जाते हैं, छूट जाते हैं, इसीलिए आप एक बार वो देख लिया करें। तो चलिए आ जाते हैं मेन मुद्दे पे कि क्या नई क्या नई स्कीम शुरू की है अभी csc ने। तो अगर आप लोग त्यागी सर को फॉलो करते हैं ट्विटर पे तो आपने देखा होगा कि सर ने बताया है यहाँ पे कि launching of e stamping service शुरू हुई है। ई स्टैम्पिंग जो है, अगर आप लोगों को पता नहीं है तो नॉर्मली पहले जो स्टैम्प पेपर बनते थे, यानी मान लेते हैं मैंने आपको जैसे कि एमओयू दिखाया था, तो एमओयू किस पे बनता है? स्टैम्प पेपर पे बनता है, क्योंकि पचास रुपये सौ रुपये का स्टैम्प पेपर होता है जिस पे कि एमओयू बनता है। तो उसी तरह से जब आप कोई भी आ, कोई भी अग्रीमेंट साइन करते हैं या फिर आप रजिस्ट्री कराते हैं तो एक कुछ अमाउंट हम गवर्नमेंट को पे करते हैं और उसके बदले में हमको एक पेपर मिलता है और उस पेपर की वैल्यू होती है। ये वैल्यू इस तरह से कैलकुलेट की जाती है कि अगर जितना ज़्यादा अमाउंट आप उस प्रोजेक्ट में या फिर आप किसी को भी दे रहे हैं तो उस हिसाब से स्टैम्प पेपर की वैल्यू ज़्यादा आप बनवाते हैं।
मैं एक और एग्जांपल देती हूँ। मान लेते हैं कि आप एक रेंटेड घर में रहते हैं और रेंटेड घर में जो आप पैसे दे रहे हैं वो है बीस हज़ार रुपये प्रति महीना। तो बीस हज़ार रुपये प्रति महीना अगर आप दे रहे हैं तो हो सकता है कि आपको जो स्टैम्प पेपर बनाना पड़े वो हज़ार रुपये के आसपास हो। वहीं अगर आप मान लेते हैं पाँच हज़ार रुपये प्रति महीना दे रहे हैं तो आप सौ रुपये का स्टैम्प पेपर भी बना सकते हैं। तो ये जो वैल्यू होती है वो कम्प्लीटली डिपेंड करती है कि प्रोजेक्ट या फिर आप जो भी बनवा रहे हैं उसकी वैल्यू कितनी है, उस पर डिपेंड करती है। तो अब यही वाला काम जो है वो csc को भी मिल गया है। csc को क्या है कि जैसे कि अभी तो फ़िलहाल ये सिर्फ हिमाचल प्रदेश में शुरू हो रहा है, हर जगह शुरू नहीं किया जा रहा है। क्लियरली मेंशन किया गया है कि सिर्फ और सिर्फ हिमाचल प्रदेश में शुरू होगा, लेकिन धीरे-धीरे जो हो सकता है कि हर जगह भी शुरू हो जाए। तो इसकी जो है ट्रेनिंग और लाइव सेशन जो होने वाला है वो एक सितंबर को यानी आज ही तीन बजे होने वाला है ये। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड रहेंगे वो जा कर के देख सकते हैं कि इस, इसमें क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और किस तरह से इस पे काम किया जा सकता है। ये एक ऐसी सर्विस होती है जो ज़्यादातर लोग अवेल करते हैं, क्योंकि स्टैम्प पेपर तो आए दिन हर किसी को बनवाना पड़ता है और ई स्टैम्पिंग अब कॉमन हो गई है। जैसे पहले ई स्टैम्पिंग नहीं होती थी, नॉर्मल स्टैम्प पेपर्स बनता था, लेकिन अब धीरे-धीरे हर जगह ई स्टैम्पिंग का प्रोसेस आ रहा है। यहाँ पे लिंक भी दिया गया है W W W dot Facebook dot com backslash C S C scheme backslash. तो आप यहाँ पे फेसबुक पे ज्वाइन होकर के देख सकते हैं कि इसके फ़ायदे क्या हैं और किस तरह से काम किया जाए इसके ऊपर। यही मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि शायद आपके मन में सवाल उठता होगा कि कुछ सर्विसेज ऐसी क्यों होती हैं csc की कि जो सिर्फ किसी-किसी स्टेट में ही आती हैं, हर जगह नहीं आती हैं। तो अगर आपके मन में ये सवाल उठता है तो इसका जवाब खुद त्यागी सर ने बहुत बार दिया है। त्यागी सर ने खुद बताया है कि जैसे हरियाणा में उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, क्योंकि हरियाणा गवर्नमेंट बहुत कोऑपरेट करती है csc से। तो जहाँ की भी गवर्नमेंट कोऑपरेट करती है csc के साथ, यानी csc पे कोई प्रतिबंधता नहीं लगाती है, उनको किसी चीज़ के लिए मना नहीं करती है, वहाँ पे आराम से ज़्यादा से ज़्यादा सर्विसेज शुरू हो जाती हैं। जैसे उड़ीसा में आप देखोगे कि पहले एक साल पहले तक ज़्यादा सर्विसेज नहीं थी, हालाँकि अब तो धीरे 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 ऑप्शंस खुल भी रहे हैं। पंजाब में ज़्यादा सर्विसेज नहीं है csc की। यूपी में बहुत लूट मचा रखी है, क्योंकि आप यूपी में किसके अगेंस्ट कंप्लेन करोगे? सरकार भी बीजेपी की है, csc भी बीजेपी की है, हर कुछ वहाँ बीजेपी का है, तो वहाँ आप किसी से कंप्लेन नहीं कर सकते हो। तो वहाँ पे जो है वहाँ बहुत लूट मचा रखी है और अपने मन मर्जी के हिसाब से जो भी ऑफिसर्स हैं csc के वो काम करते हैं।
तो ये जो साठ गांठ है वो एक्चुअली गवर्नमेंट पे ही डिपेंड करती है कि कौन सी गवर्नमेंट हो और वेदर वो अलाउ करते हैं काम कराना या नहीं करते हैं। जैसे अभी महाराष्ट्र में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है, अगेन वहाँ पे गवर्नमेंट का ही रोल होता है। तो जब भी आपके मन में ये डाउट आए कि आखिर ऐसा हो क्यों रहा है, कहीं पे कोई सर्विस लॉन्च होती है, कहीं पे नहीं होती है, कहीं के डीएम थोड़े कोऑपरेटिव होते हैं, कहीं के नहीं होते हैं, तो इसका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस जो होता है वो गवर्नमेंट की तरफ से ही होता है। तो ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को देना चाहती थी। और मैंने जैसा कि बताया कि आपके अगर कोई सवाल हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपके ज़्यादा से ज़्यादा सवालों का जवाब देना चाहती हूँ। तो इसीलिए इसी इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप मुझसे जो भी सवाल है वो पूछ लें। और आ, क्या आप लोग चाहते हैं कि मैं लाइव आकर के भी कुछ सवाल जवाब करूँ, तो आप मुझे वो भी कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि जो भी आप लोग सजेशन देंगे मैं उसी तरह से वीडियो बनाऊंगी। और अगर आप लोग कोई वीडियो का टॉपिक भी सजेस्ट करना चाहते हैं, जैसे कि पीएम किसान का जो बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, ये जो स्कीम आई थी, इस पे एक सदस्य ने मुझे सजेशन दिया था कि आप इस पे वीडियो बनाइए, तो मैं उस पे वीडियो बनाऊंगी। तो अगर आप लोग अपने प्रॉब्लम मेरे साथ शेयर करेंगे तो मैं उन टॉपिक्स पे ही वीडियो बनाऊंगी, ताकि उसकी अवेयरनेस हर एक vle के पास पहुंचे। तो आप वो भी मुझे सजेस्ट कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी देना चाहती थी मैं इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और हाँ, अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भी इसे शेयर कर सकते हैं। Thank you.